हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, यदि अभी हम बिहार आने जाने वाली ट्रेनों की बात करें तो अभी बिहार में लॉकडाउन से पहले की तुलना में काफ़ी कम ट्रेनें चल रही हैं। चाहे हम बात करें दिल्ली की, मुंबई की या फिर किसी अन्य शहर की, काफ़ी कम संख्या में ट्रेनें चल रही हैं। और वहीं दोस्तों, यदि हम पैसेंजर ट्रेनों की बात करते हैं तो पैसेंजर ट्रेनें तो बिहार में ना के बराबर चल रही है, लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी रेलवे ने यहाँ पर कैंसिल कर दी है बारह उन ट्रेनों को जो कि कोहरे के मद्देनजर रद्द होकर चलेंगे। दोस्तों, इन ट्रेनों में Swatantrata Senani सेनानी एक्सप्रेस भी शामिल है। हालांकि दोस्तों इस, इस ट्रेन को हमेशा के लिए बंद नहीं किया गया है, इसे सिर्फ गिने चुने दिन के लिए बंद किया गया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि वह कौन कौन सी ट्रेनें हैं जिन्हें रेलवे ने कैंसिल किया है, ये ट्रेनें कब कब कैंसिल कैंसिल रहेंगी। दोस्तों सारी बातें होंगी इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, जब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करते हैं उस ट्रेन से जिसे हमेशा के लिए कैंसिल किया गया है, यानी कि ये ट्रेन अब लॉकडाउन के, के बाद भी नहीं चलेगी। दोस्तों ये ट्रेन है मालदा टाउन से पुराने दिल्ली को जाने वाली फरक्का एक्सप्रेस। दोस्तों इसे रेलवे ने 16 दिसंबर से मालदा टाउन से कैंसिल कर दिया है और वहीं पुरानी दिल्ली से ये ट्रेन 17 दिसंबर से नहीं चलेगी। यानी कि अब यदि कोई व्यक्ति मालदा टाउन या फिर भागलपुर से पुरानी दिल्ली को जाना चाहता है तो उसके पास ट्रेनों की संख्या और भी कम हो चुकी है। दोस्तों अब हम आते हैं नॉर्मल ट्रेनों पर जिन्हें गिने चुने दिनों के लिए कैंसिल किया गया है। दोस्तों इसमें सबसे पहली ट्रेन आती है जयनगर से नई दिल्ली को जाने वाली Swatantrata Senani Express. दोस्तों ये ट्रेन अब 17 दिसंबर, 24 दिसंबर, 31 दिसंबर, 7 जनवरी, 14 जनवरी, 21 जनवरी और 28 जनवरी को कैंसिल रहेगी। दोस्तों यहाँ पे फिर से कहना चाहूंगा 17 दिसंबर, 24 दिसंबर, 31 दिसंबर, दिसंबर में तीन दिन और जनवरी में 7 जनवरी, 14 जनवरी, 21 जनवरी और 28 जनवरी, यानी कि जनवरी में चार दिन, कुल मिलाकर सात दिन ये ट्रेन कैंसिल रहेगी। और दोस्तों वापसी में चलने वाली नई दिल्ली से जयनगर को आने वाली Swatantrata Senani Express, अब दोस्तों ये ट्रेन 18 दिसंबर, 25 दिसंबर, 1 जनवरी, 8 जनवरी, 15 जनवरी, 22 जनवरी और 29 जनवरी को कैंसिल रहेगी। दोस्तों ये वापसी के टाइम का भी हमने आपको टाइमिंग बता दी। दोस्तों हम चलते हैं दूसरी ट्रेन पे। दोस्तों दूसरी ट्रेन है रक्सौल से आनंद विहार को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन जिसका नंबर है zero two five seven three. दोस्तों ये ट्रेन 17 दिसंबर, 24 दिसंबर, 31 दिसंबर, 7 जनवरी, 14 जनवरी, 21 जनवरी और 28 जनवरी को कैंसिल रहेगी। और वहीं वापसी में चलने वाली आनंद विहार से रक्सौल को आने वाली एक्सप्रेस ट्रेन जिसका नंबर है zero five two seven four, ये ट्रेन 18 दिसंबर, 25 दिसंबर, 1 जनवरी, 8 जनवरी, 15 जनवरी, 22 जनवरी, 29 जनवरी को कैंसिल रहेगी। दोस्तों अगली ट्रेन है सब सबकी फेवरेट ट्रेन जिसका नाम है सहरसा से नई दिल्ली को जाने वाली वैशाली एक्सप्रेस जिसका नंबर है zero two five five three. दोस्तों ये ट्रेन 22 दिसंबर, 29 दिसंबर, 5 जनवरी, 12 जनवरी, 19 जनवरी और 26 जनवरी को रद्द रहेगी। और दोस्तों इसी की वापसी ट्रेन नई दिल्ली से सहरसा को आने वाली वैशाली एक्सप्रेस अब 23 दिसंबर, 30 दिसंबर, 6 जनवरी, तेरह जनवरी, बीस जनवरी और सत्ताईस जनवरी को कैंसिल रहेगी। और दोस्तों हम चलते हैं अगली ट्रेन पे जो कि है मुजफ्फरपुर से आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली Sapt Kranti Express. दोस्तों ये ट्रेन सोलह दिसंबर, तेईस दिसंबर, तीस दिसंबर, छह जनवरी, तेरह जनवरी, बीस जनवरी और सत्ताईस जनवरी को कैंसिल रहेगी। और इसी की वापसी वाली ट्रेन आनंद विहार से मुजफ्फरपुर को आने वाली Sapt Kranti Express, दोस्तों ये ट्रेन अब सत्रह दिसंबर, चौबीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर, सात जनवरी, चौदह जनवरी, इक्कीस जनवरी और अट्ठाईस जनवरी को कैंसिल रहेगी। दोस्तों यही वो छः जोड़ी यानी कि बारह ट्रेनें हैं जिन्हें रेलवे ने पार्सली या फिर फुल्ली रूप से कैंसिल कर दिया है। दोस्तों मुझे आशा है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।